श्री राधे हर हर महादेव। चैत्र मास कृष्ण पक्ष की navami तिथि बुधवार का दिन आ गया है और बुधवार के दिन हमें ऐसा क्या विशेष करना है जिससे कि हमारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएं। तो यह वीडियो आज आपको पूर्ण सुनना है और उसके पश्चात आपको यह छोटे-छोटे से दो उपाय अवश्य करने हैं जो कि आपके जीवन में मनोकामना पूर्ति के साथ-साथ सुख समृद्धि में भी वृद्धि करेंगे। तो बढ़ते हैं। इसके लिए आपको आवश्यकता होगी एक चम्मच चीनी की, एक बेलपत्र की, ऐसा बेलपत्र जो कि कटा फिटा ना हो, साफ सुथरा सुंदर सा बेलपत्र जो कि साक्षात शिव शक्ति का स्वरूप होता है। तांबे का लोटा जिसमें घर से भरा हुआ जल लेंगे। जल के पश्चात उसी में हम उसमें वह एक चम्मच चीनी डाल लेंगे और उसी में हम वो सुंदर सी छोटी सी या बड़ी सी जो भी आपने बेलपत्र ली है वह बेलपत्र डाल के पहुंच जाएंगे भोलेनाथ के शिवलिंग के समक्ष। हमेशा की तरह उत्तर दिशा में मुख कर कर बैठना है और भोलेनाथ के शिवलिंग पर रामेश्वरम महादेव का नाम लेते हुए धीरे धीरे जल समर्पित करना है जो आप घर से लेकर गए हैं, जिसमें कि शक्कर और बेलपत्र पड़ी हुई है। और जल को इस प्रकार समर्पित करना है कि हमारी बेलपत्र लोटे में ही रहे और जब पूरा जल महादेव के शिवलिंग पर समर्पित हो जाए तब उस बेलपत्र को निकालकर अपने इच्छा पूर्ति के लिए अपनी इच्छा बोलते हुए महादेव को वह बेलपत्र समर्पित कर देनी है। और ध्यान रखना है कि बेलपत्र की जो डंडी है वह माता अशोक सुंदरी की तरफ और बीच वाला पत्ता आपकी तरफ होना चाहिए, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। पूरा प्रयास करा है उपाय समझाने का, बहुत छोटा सा उपाय है। रामेश्वर महादेव आपकी सभी इच्छा पूर्ण करेंगे, क्योंकि रामेश्वरम की पूजा करने के पश्चात ही भगवान राम ने रावण पर विजय प्राप्त की थी। इसके पश्चात बढ़ते हैं अपने दूसरे और बहुत ही सरल और विशेष उपाय की ओर, जो कि आपको बुधवार के दिन अवश्य करना है। करना क्या है, आपको लेनी है हरी चूड़ियाँ। अब आप पूछेंगे कैसी लेनी है, कितनी लेनी है, तो परेशानी की कोई बात नहीं। आप ये चूड़ियाँ एक दर्जन, दो दर्जन, जैसी आपकी इच्छा हो आप ले सकते हैं। और बस आपको करना क्या है कि इस दिन आपके घर के आसपास या कहीं भी जो किन्नर रहते हैं ना, जिनका आशीर्वाद हमारे लिए सदैव फलीभूत होता है, शादी में या कहीं जब बच्चे वगैरह होते हैं तो वो निश्चित रूप से हमारे पास आते हैं और अपना आशीर्वाद देते हैं। तो बुधवार के दिन यह चूड़ी का उपाय यदि आप किसी भी किन्नर के साथ करते हैं तो आपकी समृद्धि को कोई भी रोक नहीं सकता है। इसके लिए आपको क्या करना है कि कोई भी किन्नर को अपने घर बुलाना है, उन्हें भोजन कराकर हरी चूड़ियाँ पहनाना है। यदि आप ऐसा करने में असमर्थ हैं तो आपके शहर में, गांव में, स्थान पर जहाँ किन्नर रहते हैं आप वहाँ जाइए, उनको वो चूड़ियाँ दान में उपहार स्वरूप देकर आइए। निश्चित रूप से वो आपको आशीर्वाद देंगे और वह आशीर्वाद आपके जीवन की समृद्धि को शिखर पर पहुंचा देगा। उपाय पूर्ण विश्वास के साथ कीजिएगा। महादेव आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे, आपके कष्ट हरेंगे, ऐसी हमारी कामना है। श्री राधे, हर हर महादेव।